फराँ खान जिन्होंने रीसेंटी सल्मान को रिप्लेस किया as the host of a popular reality show has made headlines when asked if she would do a film with सल्मान in the new future. मैं हूना से लेकर हैपी नियर तक शारुख खान और फराँ खान का सुसेशन काफी successful साबित हुआ है. और जब भी फराँ ने शारुख के बगैर फिल्म बनाने की सोची है तो उस फिल्म को बॉक्स आफिस पर काफी shocking response मिला है. जिसका recent example है तीसमार खान और जोकर. ऐसे में कोई शक नहीं है कि आगे अगर फराँ खान कोई भी फिल्म बनाने की सूचेगी तो वो शारुख खान के साथ ही होगी. और हैपी न्यूएर के वापिंग बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बाद अब फराँ खान और शारुख खान फिर एक बार साथ आएंगे for a small budget film. खबरों के माने तो फराँ खान फिल्हाल इस फिल्म के आइडिया को शारुख के साथ डिसकस कर रही हैं and the script is yet to get finalized. वैसे एक magazine को दिये गया interview में जब फराँ को सल्मान के साथ काम करने की possibility के बारे में पूछा, तो she said that she doesn't see a film with Salman happening in the near future.